आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। पहले मुख्य समाचार। जनसंपर्क मंत्री नरोत्तम मिश्रा की निर्वाचन संबंधी याचिका दिल्ली उच्च न्यायालय ने खारिज की। राज्य के सैंतीस नगरीय निकायों के चुनाव के लिए कार्यक्रम की घोषणा, सत्रह जुलाई से भरे जाएँगे नामांकन। केंद्रीय कृषि मंत्री राधामोहन सिंह ने कहा कि बाजार व्यवस्था के मजबूत होने से किसानों को होगा फायदा। और मौसम केंद्र भोपाल ने बाढ़ की आशंका के मद्देनजर इंदौर, मंदसौर, होशंगाबाद, खंडवा, सीहोर, बड़वानी और हरदा में अलर्ट जारी किया। अब समाचार विस्तार से। दिल्ली उच्च न्यायालय ने जनसंपर्क मंत्री नरोत्तम मिश्रा की राष्ट्रपति चुनाव में मतदान करने संबंधी याचिका को नामंजूर कर दिया है। न्यायमूर्ति इंदरमीत कौर की एकल पीठ ने पेड न्यूज के आरोप में श्री मिश्रा को तीन साल के लिए अयोग्य घोषित करने के फैसले को भी बरकरार रखा है। उच्चतम न्यायालय ने यह मामला दिल्ली उच्च न्यायालय को भेजकर सत्रह जुलाई को होने वाले राष्ट्रपति चुनाव के पहले फैसला देने को कहा था। श्री नरोत्तम मिश्रा ने मध्यप्रदेश उच्च न्यायालय के आदेश को शीर्ष न्यायालय में चुनौती दी थी, जिसने राष्ट्रपति चुनाव के मद्देनजर जल्द सुनवाई की श्री मिश्रा की याचिका सुनने से इनकार कर दिया था। राज्य के सैंतीस नगरीय निकायों के चुनाव के लिए कार्यक्रम की घोषणा कर दी गई है। इन निकायों के लिए इस महीने की सत्रह जुलाई से नामांकन भरे जा सकेंगे। नामांकन भरने की अंतिम तारीख चौबीस जुलाई होगी। नौ अगस्त को मतदान होगा और बारह अगस्त को मतों की गिनती की जाएगी। अनुसूचित क्षेत्रों की चौदह नगर पालिका परिषद और तेईस नगर परिषदों में निर्वाचन होगा। जिन निकायों की चुनाव की घोषणा की गई है, उनमें सारनी, झाबुआ, अलीराजपुर, नेपानगर, जुन्नारदेव, मंडला, नैनपुर आदि शामिल हैं। राज्य से भाजपा के अनिल माधव दवे के निधन से खाली हुई राज्यसभा की एक सीट के लिए चुनाव आयोग ने निर्वाचन कार्यक्रम की घोषणा कर दी है। चुनाव के लिए अधिसूचना तीस जुलाई को जारी होगी। नामांकन अट्ठाईस जुलाई तक भरे जा सकेंगे। उनतीस जुलाई को नामांकन पत्रों की जांच होगी और इकतीस जुलाई तक उन्हें वापस लिया जा सकेगा। जरूरत पड़ने पर मतदान आठ अगस्त को होगा। इस दिन मतों की गिनती की जाएगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि म्यांमार भारत की एक्ट ईस्ट नीति का एक महत्वपूर्ण स्तंभ है। वे आज नई दिल्ली में म्यांमार की रक्षा सेवाओं के प्रमुख senior general U Min Aung Hlaing के साथ बातचीत कर रहे थे। श्री मोदी ने म्यांमार के साथ सभी क्षेत्रों में आपसी संबंध मजबूत बनाने की प्रतिबद्धता व्यक्त की और भारत और म्यांमार की सशस्त्र सेनाओं के बीच घनिष्ठ सहयोग की सराहना की। रेल मंत्री सुरेश प्रभु ने आज नई दिल्ली में एक समारोह में देश की पहली सौर ऊर्जा चलित रेलगाड़ी देश को समर्पित की। सौर ऊर्जा से चलने वाली 1600 हार्स पावर की इस रेलगाड़ी में विशेष बैटरी बैकअप होगा, जिसमें रात के समय इसे इस्तेमाल किया जाएगा। ये रेलगाड़ी दिल्ली के सराय रोहिल्ला से हरियाणा के फारूखनगर तक जाएगी।
राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा प्रदेश में युवा मतदाताओं के नाम मतदाता सूची में जोड़ने का अभियान चलाया जा रहा है। युवा मतदाताओं को विशेषकर 18 से 21 वर्ष आयु वाले छूटे हुए मतदाताओं के नाम मतदाता सूची में इकतीस जुलाई तक जोड़े जाएंगे। जिला निर्वाचन अधिकारी ने बताया है कि ऐसे मतदाता जो 1 जनवरी 2017 को या पहले 18 साल के हो चुके हैं, वे मतदाता सूची में नाम जुड़वा सकते हैं। इससे संबंधित फॉर्म बीएलओ के पास उपलब्ध हैं। अगर मतदाता का वोटर कार्ड पुराना है और उसमें ब्लैक एंड व्हाइट फोटो है तो बीएलओ को रंगीन फोटो देकर फॉर्म आठ भरकर नया रंगीन मतदाता परिचय पत्र बनवाया जा सकता है। भारत निर्वाचन आयोग राष्ट्रपति निर्वाचन के लिए सांसद, विधानसभा सदस्य को उनके समूह के लिए अधिसूचित मतदान स्थल के अलावा अन्य स्थल पर मतदान करने की अनुमति दे सकेगा, लेकिन आवश्यक व्यवस्था के लिए पर्याप्त समय उपलब्ध होना चाहिए। आयोग द्वारा लिए गए निर्णय के अनुसार मतदान की तारीख से दस दिन पूर्व की अवधि के बाद भी इस संबंध में ऐसा अनुरोध प्राप्त होने पर उस पर व्यक्तिगत मामले की स्थिति के आधार पर विचार किया जाएगा। आयोग ने अत्यंत तत्कालिक स्थिति के मामले में दस दिन पहले की सूचना की उपर्युक्त शर्त को उदार बनाने की दिशा में ये महत्वपूर्ण निर्णय लिया है। इस संबंध में आयोग द्वारा दस जुलाई को जारी अधिसूचना का मध्यप्रदेश राजपत्र में प्रकाशन कर दिया गया है। प्रादेशिक समाचार आकाशवाणी भोपाल से प्रसारित किए जा रहे हैं। ताज़ा समाचार जानने के लिए आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर लॉग इन करें। इसके अलावा प्रादेशिक समाचार का ये बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIRNEWSBHOPAL पेज पर सुने जा सकते हैं। केंद्रीय कृषि मंत्री राधा मोहन सिंह ने कहा है कि सरकार किसानों की आमदनी दुगुनी करने के लिए बाजार व्यवस्था को मजबूत करने पर जोर दे रही है। नई दिल्ली में फिक्की द्वारा आयोजित एक सम्मेलन में उन्होंने बताया कि मॉडल कृषि उत्पाद और पशुधन विपणन संवर्धन और सुविधा अधिनियम 2017 के लिए सभी राज्यों से सकारात्मक प्रतिक्रिया मिली है। उन्होंने बताया कि उनका मंत्रालय ऑनलाइन बोली प्रक्रिया के माध्यम से मंडियों के एकीकरण के अथक प्रयास कर रहा है। श्री सिंह ने सभी राज्य सरकारों से किसानों को अपनी फसल सीधे बाजार में लाने के लिए गोदामों, साइलो और शीत भंडारण कक्ष बनाने का आग्रह किया है। प्रदेश में महिला आयोग की संयुक्त बेंच की सुनवाई सत्रह और अठारह जुलाई को भोपाल में की जाएगी। इसमें राजधानी सहित अन्य जिलों के प्रकरण लिए जाएंगे। जानकारी के अनुसार राज्य महिला आयोग की अध्यक्ष लता वानखेड़े और सदस्यों की संयुक्त बेंच सत्रह अठारह जुलाई को भोपाल में प्रकरणों की सुनवाई करेगी। श्योपुर जिले में महिला बाल विकास विभाग के एक बाबू के घर लोकायुक्त छापे में करोड़ों की अवैध संपत्ति का खुलासा हुआ है। लोकायुक्त ने बताया कि क्लर्क के खिलाफ आय से अधिक संपत्ति की शिकायत मिली थी। कल देर शाम तक चली कार्रवाई में करीब डेढ़ करोड़ रुपए की अवैध संपत्ति का खुलासा हुआ है, जबकि क्लर्क की अब तक की सेवा में उनकी आय करीब अठारह से बीस लाख रुपए तक की होनी बताई जा रही है।
प्रदेश में समर्थन मूल्य पर मूंग और उड़द की खरीदी की जा रही है। प्रदेश में खरीदी इकतीस जुलाई तक की जाएगी। जिन किसानों ने सात मई तक अपना पंजीयन कराया है, केवल उन्हीं किसानों से मूंग और उड़द की खरीदी समर्थन मूल्य पर की जाएगी। समर्थन मूल्य उपार्जन केन्द्र पर अपनी उपज लाने से पहले नमूने आवश्यक रूप से दिखाने होंगे, जिसका सत्यापन पटवारी द्वारा किया जाएगा और प्रमाण पत्र प्रस्तुत करने पर ही केन्द्र पर खरीदी की जाएगी। प्रदेश के कई जिलों में वर्षा का दौर जारी है। मौसम केन्द्र भोपाल ने बाढ़ की आशंका के मद्देनजर इंदौर, मंदसौर, होशंगाबाद, राजगढ़, खंडवा, खरगोन, विदिशा, सीहोर, बड़वानी और हरदा में अलर्ट जारी किया है। वहीं भोपाल, उज्जैन, इंदौर, होशंगाबाद, सीहोर, टीकमगढ़, नरसिंहपुर, बालाघाट और मंडला जिलों में गरज चमक के साथ बौछारें पड़ी हैं। हमारे सीहोर संवाददाता ने बताया है कि जिले में तेज बारिश हो रही है। वहीं गुना जिले में आज दोपहर से रुक रुक कर वर्षा का दौर जारी है। धार जिले में अभी तक 27 मिलीमीटर वर्षा दर्ज की जा चुकी है। खंडवा जिले में वर्षा होने से किसानों के चेहरे खिल उठे हैं। मंडला, आगरमालवा, सीधी, नरसिंहपुर, नीमच, कटनी जिलों में वर्षा हो रही है, जबकि झाबुआ जिले में लगातार दो दिनों से भारी बारिश होने से नदी नाले उफान पर हैं। उधर रतलाम में भी भारी वर्षा के कारण अलर्ट जारी किया गया है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। मंडला कलेक्टर ने आज स्थानीय सब्जी मंडी का निरीक्षण किया। मंडी में सब्जी और फल विक्रेताओं की दुकानों में जांच कर सड़ी गली सब्जियों और फलों को गड्ढा खोदकर नष्ट करवाया गया। सीहोर के चाणक्यपुरी क्षेत्र में आज सीवेज और अमृत योजना कार्य के चलते क्षतिग्रस्त हुई सड़कों का निर्माण शुरू किया गया। शहडोल जिले में प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना से तिरपन हजार हेक्टेयर सिंचाई रकबा बढ़ जाएगा। बत्तीस सौ करोड़ रुपए की इस योजना को पिछले साल अनुमोदित किया गया था। झाबुआ, थांदला, पेटलावद, राणापुर में नगरीय निकाय निर्वाचन होने हैं। नगरीय निकाय निर्वाचन की तैयारियों के लिए आज कलेक्टर ने नोडल अधिकारियों के साथ बैठक की। रतलाम जिले में अटल बाल मिशन की बैठक सत्रह जुलाई को होगी। आगरमालवा में कुपोषण को दूर करने के लिए पोषण वाटिका पायलट प्रोजेक्ट शुरू किया गया है। सीधी में आज भाजपा विधायक की अध्यक्षता में त्रिमासिक समीक्षा बैठक आयोजित की गई। नरसिंहपुर में आवासविहीन परिवारों को भू अधिकार पत्र पट्टा देने के लिए आबादी भूमि का चिन्हांकन करने के निर्देश राजस्व अधिकारियों को दिए गए हैं। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। जनसंपर्क मंत्री नरोत्तम मिश्रा की निर्वाचन संबंधी याचिका दिल्ली उच्च न्यायालय ने खारिज की। राज्य के सैंतीस नगरीय निकायों के चुनावों के लिए कार्यक्रम की घोषणा सत्रह जुलाई से भरे जाएंगे नामांकन। केंद्रीय कृषि मंत्री राधामोहन सिंह ने कहा है कि बाजार व्यवस्था के मजबूत होने से किसानों को होगा फायदा। और मौसम केंद्र भोपाल ने बाढ़ की आशंका के मद्देनजर इंदौर, मंदसौर, होशंगाबाद, खंडवा, सीहोर, बड़वानी और हरदा में अलर्ट जारी किया। इसके साथ ही प्रादेशिक समाचार का ये बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।